आ, दोस्तों आ, अच्छी बात आई है आ, कि एक पोस्ट आ, आ, सामने आ रहा है कि झंडा वंदन के लिए आ, जो भी हमारे आ, फौजी भाई लोग हैं जो अपने घरों पे आए हैं उन लोगों को उनके हाथों से झंडा वंदन करवाया जाए नेताओं की जगह, लोक प्रतिनिधियों की जगह या फिर कोई अगर पे, कोई अगर फौजी गुजर चुके हैं, सॉरी शहीद हो चुके हैं, तो उनके उनके घर वालों को ये सम्मान मिलना चाहिए। बहुत अच्छा पोस्ट आया है दोस्तों, मुझे बहुत अच्छा लगा वो पोस्ट। जिस किसी ने पोस्ट बनाया है सब तरफ वायरल हो रहा है, अच्छा लगा है। ये बहुत बेहतरीन वे है कि हम उन लोगों को उन लोगों को सम्मानित करना चाहिए जो कई वर्षों से जिन्हें सम्मान मिला नहीं है, तो उन्हें सम्मानित करना चाहिए। और दूसरी चीज, एक एक पेंशनर का बेटा होने के नाते, एक EPS 95 पेंशनर का बेटा होने के नाते, जब सरकार हमारे मेहनत को, हमारे पिता के, हम पेंशनर भाइयों के मेहनत को अगर सरकार नजरअंदाज कर रही है, उन्हें सम्मानित नहीं कर सकती है, उनके ऊपर हुए अन्याय को न्याय नहीं दे सकती है, तो फिर सरकार को भी हम लोगों के द्वारा कोई सम्मान नहीं मिलेगा दोस्तों। मुझे नहीं लगता है कि जो देश की सरकार अपने अपने शोषित वर्ग को न्याय नहीं दिला सकती, तो फिर उस सरकार को सम्मान के पात्र मैं नहीं समझ सकता दोस्तों। क्योंकि गिव रेस्पेक्ट, मुझे आ, मैं जब जब मैं जब जब गुस्से में आता था, मेरे को कई लोग बोलते थे कि give respect take respect, quote बताते थे, फेसबुक पे हर जगह आता था। जब सरकार ही जब सरकार ही इन EPS 95 पेंशनर्स को सम्मानित नहीं कर रही है, रेस्पेक्ट नहीं दे रही है, तो फिर सरकार को कैसे रेस्पेक्ट मिलेगा? तो पैंसठ लाख परिवार, जो पेंशनर्स के पैंसठ लाख परिवार है, वो भी सरकार को रेस्पेक्ट ना दे दोस्तों। फिर चाहे वो राज्य सरकार हो, चाहे केंद्र सरकार हो, इन लोगों को सम्मान हम कैसे देंगे दोस्तों, जब आप लोगों को ही वो लोग सम्मानित नहीं कर रहे हैं। आप लोग इतना संघर्ष कर रहे हो, इस उम्र में भी आप लोगों ने आंदोलन किया, अनशन आंदोलन जोक नहीं था। आज पांच सौ निन्यानवा दिन है दोस्तों, पांच सौ निन्यानवे दिन से अनशन आंदोलन नॉन स्टॉप चल रहा है, लेकिन सरकार उस आंदोलन को सम्मानित नहीं कर रही है। तो फिर मैं उन पेंशनर्स के वती से, एक पेंशनर का बेटा होने के नाते, इस सरकार की रेस्पेक्ट निकाल देता हूं मेरे तरफ से। पैंसठ लाख परिवारों को आप धोखा दे रहे हो, आप उनके मेहनत को अपमानित कर रहे हो। देखिए, फैमिली पेंशन स्कीम सरकार ने लाई थी 1971 में, फैमिली पेंशन स्कीम सरकार ने लाई थी, उन्नीस सौ पचानवे तक वही पेंशन स्कीम चली है। इसमें उन उन पेंशनरों की क्या गलती है दोस्तों? सरकार ने जो रणनीति लाई थी, उन लोगों का उनकी एक ही गलती है कि उनकी दूरदृष्टि नहीं थी। हमें इतनी कम तनख्वाह और हमें जो पेंशन स्कीम दी गई है, रिटायरमेंट को हमें क्या मिलने वाला है, हमारा कैसा होगा रिटायरमेंट को, सरकार तो महंगाई बढ़ाते जाएगी, हमारे बच्चों के प्रति, रोजगारों के प्रति सरकार का ध्यान बिल्कुल गंभीर नहीं है, तो हमारा कैसा होगा। तो ये सिर्फ इतनी गलती हो गई उन पेंशनरों के थ्रू कि वो नौकरी करते समय उन्हें पता नहीं चला कि सरकार हमारे को जो पेंशन स्कीम दे रही है इससे हमारे को कोई फायदा नहीं होने वाला, इससे हमारे बच्चों को कोई फायदा नहीं होने वाला। फिर भी सरकार ने अपने गलतियां एक्सेप्ट नहीं की दोस्तों। उन्नीस सौ पचानवे में उन्नीस सौ पचानवे में एम्प्लॉय पेंशन स्कीम लागू की दोस्तों। पहले तो फैमिली पेंशन स्कीम के बारे में कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, सरकार का कोई दायित्व नहीं है कि फैमिली पेंशन स्कीम हमने लाया था, जो नुकसान हुआ है इनका ज्यादा कार्यकाल फैमिली पेंशन स्कीम से गुजरा है, किसी के 20 साल गुजरे हैं फैमिली पेंशन स्कीम में, किसी के 15 साल गुजरे हैं, किसी के 25 साल गुजरे। दोस्तों सरकार का दायित्व था कि वो समय को काउंट किया जाए, उनके PF में बढ़ोतरी की जाए, उनकी पेंशन बढ़ के मिलनी चाहिए। सरकार ने अपने अपने जिम्मेदारियों को झिड़क दिया। क्या करेंगे ये लोग, कैसे लड़ेंगे? सरकार को सरकार को सरकार को तकलीफ क्या हो रही है कि ये फेसबुक आया, ये सरकार को तकलीफ क्या हो रही है कि इंस्टाग्राम आया है, ट्विटर आया है, कि जनता अपने अधिकारों के प्रति, अपने ऊपर हुए अन्याय के प्रति सरकार से जवाब मांग रही है, सरकार से न्याय मांग रही है। अब सरकार के नाक में रस्सी हो गई है, दम हो गया है, चाहे पिछली सरकार हो या अभी की सरकार हो। इनको नहीं लगता है क्या इनके कुछ गलतियों के वजह से जनता को तकलीफ होती है? और भारतीय जनता पार्टी इतनी गैर जिम्मेदार कैसे हो सकती है दोस्तों? भारतीय जनता पार्टी कहती है कि जब फैमिली पेंशन स्कीम लागू हुई थी हम हम नहीं थे सरकार में, कांग्रेस पार्टी से पूछो। उन्नीस सौ पचानवे में जब एम्प्लॉय पेंशन स्कीम ईपीएस लागू किया गया तब हम नहीं थे सरकार में, आ, आप कांग्रेस पार्टी से पूछो। अरे कांग्रेस पार्टी से पूछने, कांग्रेस पार्टी ने गलत काम किए थे बोल के तो भारतीय जनता पार्टी को जनता ने मतदान किया था। जनता ने जनादेश क्यों दिया था कि पिछली सरकार के गलतियों के वजह से हमें जो तकलीफ हो रही है, कम से कम नई सरकार आएंगी और हमें न्याय दिलाएंगी, हमें आने वाला भविष्य अच्छा भविष्य देंगी, जन कल्याण के बारे में सोचेंगी। फिर आप, आप सरकार में क्यों आए अगर आप जनता को न्याय नहीं दिला सकते? मैं भारतीय जनता पार्टी से पूछता हूं, जो भारतीय जनता पार्टी के नेता लोग ये जवाब देते हैं कि जब ये पेंशन स्कीम लागू हुई थी हम सरकार में नहीं थे, आप उन लोगों से पूछिए, तो आप सरकार में क्यों आए और आप सरकार में क्यों बने हुए हो? दे दीजिए, आप, आप सरकार गिरा दीजिए, भारतीय जनता पार्टी खुद सरकार गिरा दे और राष्ट्रपति राजवट लागू होने दे। कह दे भारतीय जनता पार्टी कि हम जनता को न्याय दिलाने में अकार्यक्षम है, इसलिए हम सरकार गिरा देते हैं, क्योंकि हमारे को जनता का समय बर्बाद करने का कोई अधिकार नहीं है और उन बुजुर्ग पेंशनरों को तकलीफ देने का हमको कोई अधिकार नहीं। क्या भारतीय जनता पार्टी इतनी ईमानदार है, अपनी अकार्यक्षमता एक्सेप्ट करेंगी क्या?
अपनी अकार्यक्षमता भारतीय जनता पार्टी एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है क्या? छप्पन इंची सीना है ना, भारतीय जनता पार्टी का एक एक नेता छप्पन इंची सीना है, फिर क्या न्याय दिलाने को इनको इतनी तकलीफ क्या है? छप्पन इंची सीने को क्या डर लग रहा है? पाकिस्तान में बिरयानी खाई जा सकती है, मध्य प्रदेश में सरकार गिराई जा सकती है, कर्नाटक में सरकार गिराई जा सकती है, ये छप्पन इंची सीने को जम जाता है, लेकिन गरीब पेंशनरों को न्याय दिलाने के लिए छप्पन इंची सीना सामने नहीं आते। मुझे मुझे बहुत मुझे बहुत लगता है भारत के पंतप्रधान को सल्यूट करना लगता है। जैसे मैं भारत के तिरंगे को सल्यूट करता हूं, वैसे ही मेरे को भारत के पंतप्रधान को, भारत के राज्य सरकारों को मेरे को सल्यूट करना लगता है। लेकिन गरीबों के समस्याओं के प्रति इनकी संवेदनशीलता नहीं है दोस्तों। गरीबों के गरीबों को देखने का, गरीबों के समस्याओं को देखने का इनका रवैया बहुत गलत है। मेरे को बहुत सल्यूट करना लगता है भारत के पंतप्रधान को। इन पैंसठ लाख पेंशनर्स के वती से मेरे को भारत के पंतप्रधान के पैर धोने लग रहे हैं, लेकिन वो नहीं हो रहा है काम। वो काम अगर हो गया तो मैं भारत के पंतप्रधान के पैर धोना चाहता हूं पैंसठ लाख पेंशनर्स के वती से, क्योंकि न्याय न्याय दिलाने वाला हमेशा बड़ा होता है दोस्तों। क्या गरज थी भगवान श्री कृष्ण को महा महाभारत के युद्ध में पार भाग लेने की? भगवान को क्या गरज थी? खुद का नाम बर्बाद करने की क्या गरज थी? लेकिन भगवान को लगा कि गलत शासक से ये निकाल लेना चाहिए और सही शासक के हाथ में दे, ताकि जनता को, जनता का शोषण रुक जाए, जनता का, जनता पीड़ित ना रहे, जनता का गरीबी दूर हो। ये भगवान चाहते थे बोल के इतना बड़ा पाप अपने ऊपर ले लिया भगवान ने, और हमेशा से बिल भगवान के नाम से फटते आया दोस्तों। क्या फायदा दोस्तों, इतनी मेजोरिटी सरकार। मैं देश के जनता से पूछना चाहता हूं, आपने इतना इतना भरघोस मतदान किया, भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में बिठाया, यही भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन होने से पहले जनता जनार्दन बोलती थी, और फिर इलेक्शन होने के बाद जनता कहां मर गई? जनता कहां मर गई? जनता की समस्याएं कहां मर गई? पार्टी विस्तार पे ध्यान दिया जा रहा है, लेकिन जनता के समस्याओं पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इतनी मेजोरिटी सरकार जो जनता ने चुन के लाई है, वही सरकार आज जनता के उपकार भूल गई है। उन्हें इतना मान सम्मान। दोस्तों, सरकार को देश ने सुविधाएं प्रो, प्रोवाइड करने में जनता को, जनता ने कोई कमी की है क्या? ये लोग जो लोक प्रतिनिधि रहते हैं, क्या जनता के तरफ से इनको, देश के तरफ से इन्हें कोई कम फैसिलिटी मिल रही है क्या दोस्तों? कोई तकलीफ है क्या इनको? फिर जनता के समस्याओं का निवारण करने के लिए इनको क्या प्रॉब्लम है? गलतियां तो एक्सेप्ट नहीं करते। कांग्रेस पार्टी अपने गलतियां कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगी, भारतीय जनता पार्टी अपने गलतियां कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगी।
जनता जनता ने क्या नहीं दिया दोस्तों, क्या नहीं दिया? पिछले तिहत्तर साल आजादी के देख लीजिए आप, सबका वैयक्तिक वैयक्तिक तरक्की देख लीजिए, प्रगति देख लीजिए, किसका कितना सक्सेस है, किसका पारिवारिक, किसका फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, और उसके बाद बोलना चाहिए दोस्तों कि देश के सरकारों को देश ने किस चीज की कमी की है। मीडिया इनके हाथों तले है दोस्तों, पुलिस प्रशासन इनके हाथों तले है, न्याय प्रणाली को भी इन्होंने अपने पैरों तले रौंद दिया है। देश की न्याय प्रणाली भी सरकार के हिसाब से काम करती है। क्या क्या गलती है देश के जनता की, उन पीड़ित पेंशनरों की, उन शोषित वर्ग के पेंशनरों की क्या गलती है? उनको न्याय मिलने में इतनी बाधाएँ क्यों आ रही है? सरकार ट्रांसपेरेंट कब बनेगी? क्या कितने पेंशनर, रोज पेंशनर मर रहे हैं, लेकिन सरकार को इसका कोई फर्क नहीं गिरता है। लेबर मिनिस्टर, लेबर मिनिस्टर कब जिम्मेदारी लेंगे? क्या लेबर मिनिस्टर इतने ईमानदार है कि जो न्याय में इतना बाधाएँ आ रही है, न्याय नहीं मिल रहा है, और जो रोज पेंशनर मर रहे तो मैं उसकी नैतिकता से जिम्मेदारी लेके राजीनामा देता हूं? क्या माननीय संतोष गंगवार जी सर जो लेबर मिनिस्टर है वो अपना राजीनामा देंगे क्या? पेंशनरों को न्याय दिलाने में मैं अकार्यक्षम हूं, इसलिए मैं अपना राजीनामा देता हूं बोल के इतने ईमानदार है क्या? दोस्तों, गरीब जनता तक मीडिया पहुंचती नहीं है, गरीब जनता के सवाल मीडिया उठाती नहीं है, विरोधी पक्ष पलट के देखना नहीं चाहता है गरीब जनता के समस्याओं को। फिर कैसे चलेगा दोस्त, तो कैसे चलेगा ये देश, कैसे चलेगा? लोकतांत्रिक कहेंगे क्या इस देश को? लोकतांत्रिक कहने के लिए कोई तो भी रीजन होना चाहिए ना दोस्तों। सरकार अगर मेजोरिटी में आने वाली सरकार पैंसठ लाख परिवारों को न्याय नहीं दिला सकती तो वो छप्पन इंची कैसे हो सकते? मैं कैसे पैर धोऊं मोदी जी, जैसे आपने सफाई कर्मचारी के पैर धोए, आपके पैर धोना चाहता हूं पैंसठ लाख परिवारों के तरफ से। आप मेरे को रीजन दीजिए मोदी जी, आपके लेबर मिनिस्टर फेल हो चुके हैं, वो बिल्कुल इन गरीब पेंशनरों के तरफ पटके नहीं देख रहे। कितने सालों से आंदोलन चल रहे हैं, लेकिन वो लेबर मिनिस्टर का दायित्व नहीं है क्या इन गरीब पेंशनरों से बात करें? और कितना समय लगेगा? क्या पूरे पेंशनर मरने के बाद न्याय करने का इंतजार कर रही है सरकार, ताकि पूरा पैसा बटोर लिया जा सके, EPFO द्वारा पूरा पैसा बटोर लिया जा सके? दोस्तों, EPFO का, EPFO लेबर के लिए बनाया गया है, एम्प्लॉय के लिए बनाया गया है, या सरकार को सपोर्ट करने के लिए EPFO बनाया गया है? EPFO का कर्तव्य क्या है?
सरकार के अंडर काम कर रहा है EPFO, लेकिन गरीब पेंशनरों की तरफ पलट के नहीं देखता है ये EPFO. Employee provident fund organisation form कब हुई है? 1952 में। 1952 में एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन स्थापित हुई है, लेकिन अभी तक EPFO इंडिपेंडेंट नहीं है दोस्तों। मैं मैं एक सरकार से बात पूछना चाहता हूं कि EPFO का EPFO का चेयरपर्सन के लिए इलेक्शन होना चाहिए। आप लेबर मिनिस्टर को अपने सरकार में से लेबर मिनिस्टर बनाते हो, आप ही की सरकार रहती है, EPFO आप ही के मार्गदर्शन में चलता है EPFO, तो फिर लेबर को कौन बात करेगा? यहां पे तो कोई यूनियन लेबर्स के लिए काम करते नहीं है, फिर कैसे होगा? नैक कमेटी को आप गिनते नहीं हो। नैक कमेटी कोई लेबर यूनियन नहीं है। नैक कमेटी आपके गलतियों के वजह से, आपके द्वारा किए गए अन्याय के वजह से स्थापित की गई है। मजबूरी में नैक कमेटी स्थापित हुई है। जरा आप कमांडर अशोक राउत सर जी से पूछिए कि नैक कमेटी स्थापित क्यों करना पड़ा उन्हें। क्या सरकार ईमानदारी से इन पेंशनरों को न्याय देता था तो क्या नैक कमेटी स्थापित करने के लिए अशोक राउत सर को इंटरेस्ट था क्या? पूछिए जरा, वो बताएंगे आपको कि किन हालातों में नैक कमेटी स्थापित की गई है। क्या उस नैक कमेटी के पीछे कोई पॉलिटिकल सपोर्ट नहीं है, इसीलिए सरकार उनके मेहनत को गिन नहीं रही है, उन्हें कम आंक रही है? दोस्तों, EPFO का कर्तव्य क्या है? लेबर मिनिस्टर का कर्तव्य क्या है? EPFO पेंशनरों से बात क्यों नहीं करता है? लेबर मिनिस्टर पेंशनरों के न्याय के लिए क्यों नहीं कार्यरत है? पीएमओ ऑफिस को इतने चिट्ठियां लिखी जाती है लेकिन कोई जवाब नहीं आता है। लेबर मिनिस्टर को इतने मेल किए जाते हैं लेकिन कोई जवाब नहीं आता है। सर, क्या लेबर मिनिस्टर का दायित्व नहीं है उन पेंशनरों के सवालों का जवाब दे? किस लिए किस लिए देश ने आपको लेबर मिनिस्टर बनाया? क्या देश को लेबर मिनिस्टर की जरूरत है क्या? अगर न्याय मिलना ही नहीं है तो लेबर मिनिस्टर की देश को जरूरत है क्या दोस्तों? और लेबर मिनिस्टर का रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? क्या देश ने क्या देश ने लेबर मिनिस्टर को फैसिलिटी देने में कुछ कमी की है, कुछ अपमानित किया है क्या? लेबर मिनिस्टर ने कह देना चाहिए कि मेरे को पैसों की कमी है, मेरे को फैसिलिटी नहीं मिल रही है, मेरे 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 अधिकार मेरे मेरे हाथ से मेरे अधिकार छीन लिए गए हैं, मैं सिर्फ नाम का लेबर मिनिस्टर हूं। ये कह देना चाहिए लेबर मिनिस्टर ने कि मेरे अधिकार छीन लिए गए हैं, इसीलिए मैं आप गरीब पेंशनरों को न्याय नहीं दिला सक रहा हूं, मैं मजबूर हूं। ये लेबर मिनिस्टर सबके सामने आके कहना चाहिए।
देश की जनता को डिसाइड करने दीजिए कि लेबर मिनिस्टर को बाधाएं क्या आ रही है। क्या पंतप्रधान लेबर मिनिस्टर को इंडिपेंडेंट काम करने नहीं देते हैं क्या? यह बहुत बड़ा सवाल यहां पे उपस्थित होता है दोस्तों। पेंशनरों को न्याय दिलाने की जिम्मेदारी लेबर मिनिस्टर की थी, लेकिन लेबर मिनिस्टर को अधिकार छीन लिए गए पंतप्रधान द्वारा। क्या यह बात सही है? क्या लेबर मिनिस्टर को कोई अधिकार है क्या? और लेबर मिनिस्टर के अधिकार छीन लिए गए हैं तो यह देश के जनता को पता होना चाहिए कि लेबर मिनिस्टर को नाम के लिए बिठाया गया है वहां पे। इतनी सरकार ट्रांसपेरेंट है क्या? वन मैन शो सरकार चल रही है क्या? देश के जनता को बता दीजिए कि Bharatiya Janata party one man show चल रहा है। माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी वही पंतप्रधान है, वही लेबर मिनिस्टर है, वही होम मिनिस्टर है, वही फाइनेंस मिनिस्टर है, वही अ, अ, स्वास्थ्य मंत्री है, हेल्थ मिनिस्टर वही है, कैबिनेट मिनिस्टर वही है। ये कह देना चाहिए भारत के पंतप्रधान ने कि मैं अकेला सर्वे सर्वा हूं। इसी, इसीलिए लेबर मिनिस्टर आपको न्याय नहीं दिला रहे, क्योंकि उनके अधिकार छीन लिए गए, उनको कुर्सी पे नाम के लिए बिठाया गया है। तो निकाल दीजिए लेबर मिनिस्टर, लेबर मिनिस्ट्री निकाल दीजिए देश में से। अगर लेबर मिनिस्टर इंडिपेंडेंट नहीं है, पेंशनर्स को न्याय नहीं दिला सकता, पेंशनर से, पेंशनर्स के सवालों का जवाबदेही नहीं है लेबर मिनिस्टर, तो लेबर मिनिस्टर निकाल दीजिए। क्या, क्या फायदा सात हजार सात सौ करोड़ का बजट, सात हजार सात सौ करोड़ का बजट लेबर मिनिस्ट्री पर खर्च करके किसको फायदा हो रहा है दोस्तों? देश के जनता को, लेबर्स को क्या फायदा हो रहा है उससे? सात हजार सात सौ करोड़ रुपए बजट मामूली बजट नहीं है, वो देश का पैसा है, सरकार का पैसा नहीं है, वो देश के जनता का पैसा है वो। हर, हर डिपार्टमेंट को इंडिपेंडेंटली अगर आप काम करने नहीं दे सकते तो फिर सरकार गिरा दीजिए, आप राजीनामा दीजिए। लेबर मिनिस्टर ने राजीनामा देना चाहिए कि मैं इलिज-, मैं, अ, मैं इन लोगों को न्याय नहीं दिला सकता, इनको जस्टिस नहीं दिला सकता, तो, अ, as per my roles and responsibility I am not capable to give the justice to the labours, this pensioners who, who is asking me more than six years. पिछले छह सालों से जो लोग मेरे को न्याय मांग रहे हैं, जो आंदोलन प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो मैं उनको न्याय नहीं दिला सकता, जस्टिस दिला नहीं सकता, मैं राजीनामा देता हूं, मैं मेरा इस्तीफा देता हूं, मैं रेजिग्नेशन देता हूं। क्यों नहीं कहते लेबर मिनिस्टर? सरकार ट्रांसपेरेंट होना चाहिए दोस्तों। अ, भारतीय जनता पार्टी खुद कहती है दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी ने जो किताब बनाए वाला है, दसवीं का किताब, उसमें भारतीय जनता पार्टी खुद कह रही है, भारतीय जनता पार्टी खुद कह रही है उसके अंदर कि जनता को न्याय अधिकार है, जनता के ऊपर सरकार कोई उपकार नहीं कर रही है। राइट बेस्ड अप्रोच खुद भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि अधिकार के दृष्टिकोण से आप सरकार से बात करो। क्या, क्या पेंशनरों को अधिकार नहीं है? क्या, क्या EPS 95 पेंशनर्स को राइट नहीं है क्या सरकार से न्याय मांगने का? लेबर मिनिस्टर बात नहीं कर रहा है तो भारत के पंतप्रधान जी से बात करने का अधिकार नहीं है? कितने मुद्दे, कितने ऐसे केसेस है जिसको सरकार दबा चुकी है, जिसको रिजल्ट में अभी तक परावर्तित नहीं किया जा रहा है। जनता में और सरकार में कम्युनिकेशन कम हो रहा है, इसलिए हिटलरशाही बढ़ रही है। People, people, I think people should talk timely basis. Where, whenever you will find something wrong about the wrong governance, you people should speak, and we should get the, and we should get the equal right as per the government to speak with the government, to show their mistakes. But हमारे को सिर्फ वोटिंग का राइट है दोस्तों, हमको सरकार की गलतियाँ बताने का कोई राइट नहीं है। हमने सरकार बनाई, हम सब डेमोक्रेसी बनाते हैं, हम सरकार चुन के लाते हैं और सरकार हमारे से ही लोकशाही छीन ले रही है, अभिव्यक्ति छीन ली गई है। हमें राइट नहीं है, राइट फॉर जस्टिस नहीं है क्या हम लोगों को? पेंशन के प्रति राइट फॉर जस्टिस नहीं है क्या हमको? हम पूछ नहीं सकते क्या भारत सरकार से? कम्युनिकेशन अगर आप करने नहीं दोगे, जनता के समस्याओं को आप सुनोगे नहीं, अपने गलतियों को आप नोटिस नहीं करोगे, तो डेमोक्रेसी कैसे चलेगी? सरकार अपने गलतियाँ एक्सेप्ट नहीं करेंगी तो डेमोक्रेसी चलेंगी कैसे? ये तो हुकुमशाही हो गई, हिटलरशाही हो गई है। न्यूज चैनल दोस्तों, न्यूज चैनल के ऊपर अगर कोई नेता, कोई पॉलिटिशियन अगर प्रोटेस्ट करता है, हर न्यूज चैनल बताता है, हर न्यूज चैनल, हर, हर न्यूज चैनल के ऊपर न्यूज आती है दोस्तों। लेकिन वही, वही कहीं पब्लिक अगर, पब्लिक अगर प्रोटेस्ट करती है, पेंशनर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयड स्टूडेंट, अनएम्प्लॉयड प्रोटेस्ट कर रहे हैं, स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो न्यूज चैनल बताता नहीं है दोस्तों। क्यों नहीं बताता है? क्या जनता को राइट नहीं है सरकार तक उसके गलतियाँ बताने का, सरकार से नाराजगी जताने का जनता को अधिकार नहीं है क्या? सरकार के ऊपर अपना रोष व्यक्त करने का जनता को अधिकार नहीं है क्या दोस्तों?
डेमोक्रेटिक वे से, नॉन वायलेंट वे से सरकार के गलतियां बताने का अधिकार है या नहीं? अपने न्याय मांगने का अधिकार है या नहीं जनता को? और मीडिया का, मीडिया का कर्तव्य है या नहीं जनता के आंदोलनों को देशव्यापी बनाने का मीडिया का दायित्व है या नहीं? फिर डेमोक्रेसी कैसे चलेगी दोस्तों? क्या हम खाली, क्या हम खाली इलेक्शन के दिन पैदा होंगे और इलेक्शन होते ही, रिजल्ट लगते ही हमें मार दिया जाएगा? हमारी आवाज तक सुनी नहीं जाएंगी क्या दोस्तों? रोज पेंशनर मर रहे दोस्तों। जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो पेंशनर उम्र के चलते, परिस्थिति के चलते, उनके खुद के शारीरिक बीमारियों के चलते मर रहे, लेकिन सरकार को कोई फर्क नहीं गिरता है, अपोजिशन लीडर्स को कोई फर्क नहीं गिरता है उन पेंशनर्स के प्रति। ये, ये डेमोक्रेसी है क्या दोस्तों? ये किस तरह की डेमोक्रेसी ये लोग चला रहे? मुझे नहीं लगता कि यहां पे सरकार ने अपने गलतियां छुपाने चाहिए। सरकार ने, अगर सरकार ईमानदार है तो अपने गलतियां तुरंत एक्सेप्ट कर ले। कैसे मैं भारत के, कैसे मैं भारत के पंतप्रधान को सल्यूट करूं अगर जनता के समस्याओं का निवारण नहीं हो रहा है तो सल्यूट कैसे करूंगा मैं भारत के पंतप्रधान को? जैसे मैं तिरंगे को सल्यूट करता हूं, मैं भारत के पंतप्रधान को सल्यूट कब करूं? मैं भारत के लेबर मिनिस्टर को सल्यूट कब करूं? मैं भारत, मैं महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर को सल्यूट कब करूं? जनता के समस्याओं के प्रति इनको कोई लेना देना नहीं। अपने अपने मुद्दे लाते हैं, लोगों को भ्रमित करना, लोगों का समय बर्बाद करना, लोगों को सत्य से दूर रखना, ये किस तरह का वातावरण चल रहा है 73 साल से देश में? राइट फॉर इंफॉर्मेशन, लोकशाहीत नागरिकांचे सक्षमीकरण, अ, अनेक मार्गांनी झाले पाहिजे। नागरिकांना सहभागाच्या संधी देता असतानाच त्यांच्याशी असणारा शासनाचा संवाद वाढला पाहिजे। ये भारतीय जनता पार्टी ने 10वीं का किताब बनाने वाला है दोस्तों। खुद, खुद भारतीय जनता पार्टी बोलती है राइट टू इंफॉर्मेशन में, कहती है कि लोगों का, पीपल का सक्षमीकरण, power to the people in a democracy, power to the people should increase, people should get equal right to speak with the government, people should get the right to, to show the mistakes of the government. यहां पे भारतीय जनता पार्टी और कहती है कि सरकार और जनता के बीच में संवाद बढ़ना चाहिए। कैसे बढ़ेगा? आप जनता को सुनना ही नहीं चाहते हो, आप अपने मन की बात करते हो, आप अपने लिए ही सबका साथ सबका विकास, सबका साथ खाली भारतीय जनता पार्टी का विकास, जनता का विकास नहीं, खाली भारतीय जनता पार्टी का विकास।
और जनता का डेमोक्रेसी में विश्वास बढ़ना चाहिए, इसलिए सरकार ने कई उपाय योजना करने चाहिए। लेकिन सरकार क्या कर रही है? जनता को सक्षमीकरण करने के लिए सरकार क्या कर रही है? कैसे विश्वास बढ़ेगा सरकार के प्रति? कैसे कैसे कॉमन आदमी सरकार के ऊपर भरोसा करे, ट्रस्ट करे? इतनी इतनी ब्यूटीफुल डेमोक्रेसी बन के हमको क्या फायदा हुआ दोस्तों? ये सबने सवाल करना चाहिए कि डेमोक्रेसी चल रही है क्या देश में? दोस्तों डेमोक्रेसी बोले तो लोग लोग हर आदमी यहाँ पे किंग है, हर आदमी किंग मेकर है। आपका एक वोट किसी की सरकार गिरा सकता है, आपका एक वोट किसी की सरकार चुन के ला सकता है, किसी को राजा बना सकता है। You people are the king maker. आपने सरकार बनाई है, आप कोई मामूली लोग नहीं हो, लेकिन आपको मामूली बताया जाए।